हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई चैनल आज हम जिस मुवी को एक्स्प्रेंग करेंगे उस मुवी का नाम है ब्लैक पेंथर वाकांडा फॉरेवर कहानी के सुरू में हमें सुरी को दिखाय जाता है जो कि अपने भाई टिचाला के लिए एक सिंतेटिक हर्ब बनाने पे लगी हुआ है और टिचाला का हालत बहुत ज़्यादा खराब है वो कभी भी मर सकता है और तभी सुरी एक सिंतेटिक हर्ब बनाने में कामियाब हो जाती है सुरी अपने AI से पूछती है कितना पतिस्ता चांज से इस हर्ब से टिचाला को बचाने का सुरी का AI सुरी से कहता है लग कोरी से कहती है टिचला अब हमारे पूर्खों के सांथ है उसके डाला के फूरल में दिखाए जाता है जहाँ हटा अपने राजा को सद्ध भाट कहानी एक साल बात दिखाई जाती है जहां हम देखते हैं क्वूइन रमोंडा को UN में जहां बाकी देश के Secretary Queen Romanda से पूछता है वाकांडा ने कहा था कि वो अपना साधन और अपना घ्यान सभी देशों के साथ बाटेगा फर वाकांडा अपना वादा पूरा नहीं किया और वाकांडा वाइबेरियम के सौधा नहीं करेंगे इसलिए नहीं क्योंकि बाइबिरियम खतरनाक है उससे भी ज़्यादा तुम लोग यहाँ सब सरीब बनकर बैठे हुए हो पर तुम लोग अपने फौस से क्या काम करवाते हो हम जानते हैं कल हमारे एक वकांडियन रिसर्स सेंटर में हमला हुआ था तब कहानी पेजन टाइम पे आती है फिर कुईन रॉमांडा कहती है और वो हमला बर हमसे हमारे साधन को छोड़ी करना चाहते थे तुम लोग को क्या लगता है हमारा समराट अभी मर चुका है और हमें बाचाने वाला कोई नहीं है और अहीं समय है बार करने का लेकिन उन हमला ब प्यार से समझा रहे हैं अगर इसके बाद आप लोगों ने हमारे साधन को छोड़ी करने का कोसिस किया तो वाकांडियंस इन्हें एक जुरूम मानेंगे और फिर हम कड़ी से कड़ी सजा देंगे उसके बाद यहां से सीन सीफ्ट होता है हमें आट्लांटिक ओसियन में पर दिया जाता है फिर यह दो गोताखोर उस जगह पे पहुँच जाते हैं जहां वो ड्रिल मसीन था उसके बाद वो दो गोताखोर कंट्रोल रूम से कहते हैं यह ड्रिल मसीन पूरी तरह से खराब हो गया है और तभी कुछ देर बाद वहां रहे समय तरीके से सारी साइज हो जाते हैं और वो लोग पानी में कुछ जाते हैं इन सभी को कुछ भी समझ नहीं आता इनके साथ क्या हो रहा है और तभी इनके उपर टालोकान के लोग हमला कर देते हैं और यह वही लोग होते हैं जो गहरे अटलन्टिक उस्चन में रहते हैं और फिर इनकी एक स पानी पे गिराया था और यही है टालोकान का राजा उसके बाद यहाँ सीन सीफ्ट होता है हमें वकांडा पे दिखाया जाता है जहां हम देखते हैं सुरी को सुरी डोड़ा मिलाची के लिए एक नया सुट बनाता है और यह सुट बहुत ज्यादा पावरफूल होता है तभी जेनल वकोई कोई पसंद नहीं आया तभी कुईन रामंडा कहती है तुम्हें याद है आज कौन सा दिन है सुरी कहती है आज भाई का बरसी है तभी सुरी की मा सुरी से कहती है आज हम दोनों बाहर जा रहे हैं और फिर कुईन रामंडा कहती है तुम अपने ये कमयों बिर् Queen Ravanda, सुरी से कहती है, इस जगा पर कितनी सांती है, तुम इहां बैटकर अपने भाई के मौत को सिकार करो, जिससे तुम्हारे जगां भर जाएंगे, और इस जगा में मुझे तुम्हारा भाई मैसूस होता है, तभी सुरी कहती है, वो आपका वहम है, उसके बाद सुरी की मा सूरी को पिचाला के फुन्रेल के कपड़े जलाने के लिए कहती है, सूरी कहती है मैं इन कपड़ों को हरगीज नहीं जलाऊंगी। तभी पानी से कुछ आवाज आता है। तभी सूरी और सूरी की मा अपने हातों में भाला उठा लेती है। तभी इनके सामने आता है टालोकन का किंग नामोर तभी कुइंग रावंडा नामोर से पूचता है कौन हो तुम बताओ और तुम यहां कैसे घुज गए तभी नामोर कहता है मेरे चाहने वाले मुझे कुकुल कान कहते हैं और मेरे दुस्मन मुझे नामोर कहते हैं फिर नामोर कहता है अमेरिकी फच को मेरे बत टेक्टर मसीन बना के दिया है तभी कुईन रामांडा कहती है वाइविरियम स्लिव हमारे पासी है फिर सुरी कहती है मा उसने वाइविरियम पहना हुआ है उसके बाद नामोर कहता है आपके बेटे ने पुरे दुनिया को वाइविरियम का ताकत दिखा दिया है और अब पु फुगे घास के तिनके से ज़्यादा मेरे पास सैनिक है, मैं आप लोगों को धंका नहीं रहा, बस दुआ करो उसकी नौबत ना आए, फिर नामोर एक संक देता है, और फिर कहता है जब आप लोग सांटिस्ट को पकल लो, तब इसमें फूक मार के सागर के पास रख देना, त उसके बाद कुईन रामंडा सभा बुलाती है, और उस सभा में सारे कभीले के लोग आते हैं, और वहाँ अंबाकु भी आता है, उसके बाद जेने लोगों कहती है, हमारे कैमरा और हमारे रेडार पे कुछ भी नहीं आया है, वो 100 किलोमेटर तक अंदर तैर के आया, और वो अकेला नहीं था, और उसके पास बहुत ज्यादा सैनिक है, तभी वहाँ बैठा एक लेडिस कहती है, वो चाहता है हम उस साइंटिस्ट को पकड़ के उसे दे दे, ताकि वो उसे मार पाए, तभी वहाँ बैठा एक दूसा लेडिस कहता है, दे दो, हमने ऐसे किसी दुसमन स पहले नहीं लड़ा, जिसके पास बाइवेरियम हो, तभी कुईन रामांडा, अमबाकु से पूछता है, तो तुम ही बता हम बाकु हम क्या करें, अमबाकु कहता है, उस मचली आ जाकर ढून के मार दो, उसके बास सीन सीफ्ट होता है, हमें सुरी के लैब में दिखाय जाता है, जहाँ सुरी उस भाइवेरियम डिटेक्टर मचिन के उपर सेच कर रही होती है, और वहाँ ओकोए और कुईन रामांडा भी होती है, शुरी कहती है जिसने भी इससे डिजाइन किया, वो काफी इंटलिजेंट है, तभी ओकोए कुईन रामांडा से कहती है, अगर सीप होता है हमें Everett Ross को दिखाए जाता है और फिर Everett Ross Suri और Okoye से मिलता है फिर Okoye Everett Ross से पूच्ती है मुझे उस Scientist का नाम जानना है इसने वो Machine बनाया था तभी Everett Ross कहता है अच्छा तो सागर में तुम ही लोग थे जिन्नों ने उस माइनिंग Сिफ में हमला किया वहां कापी सारे लोग मारे गए हैं ओको ए कहती है बकांड़ा ने कुछ भी नहीं किया तबी एबरेट्ड रौस कहता है तो कौन किया है फिर ओको कहती है हम तुमें कुछ भी नहीं बता सकते पर हमें उस साइंटिस्ट के पास जल्दी पहुंच पड़ेगा अमारा तुम पर कितना है वह एक बच्ची है जिसने उस मशीन को बनाया था और यूएन को भी अभी दूसरा मशीन चाहिए इसलिए यूएन उस बच्ची को नहीं छोड़ेगा उसके बास सेंसिफ्ट होता है हमें Cambridge University में दिखा जाता है और वहां हम देखते रिरी बिलियम के पास जाती है रिरी बिलियम सुरी को पैचान जाती है वो कहती है तुम तो राजकुमारी हो और तुम यहां क्या कर रही हो सुरी कहती है मेरा यहां आने का बज़ा है वो वाइबरियम डिटेक्टर जो तुमने बनाया और CIO को दिया रिरी बिलियम कहती है वो तो पंखला का जलपरा मानने आएगा तब तुम उसके साथ आकेले लड़ना और यहां रिली बिलियम भी डर जाती है उसके बाद यहां सीन सिफ्ट होता है हम देखते हैं सुरी उकोय और रिली बिलियम को यह तीनों रिली बिलियम के एक गराज में जाती है जहां रिली बिलियम अपना रिसर्च करती है और थोड़ी देर बाद वहाँ F.B.I. आ जाती है जिससे रेली विलियम अपनी सारे रिसर्च के दस्ता बेश जला देती है उसके बाद ये तीनों वहाँ से भागने का प्लान बनाती है जहां रेली विलियम कहती है मैं इस सूट से उड़के जाऊंग कर देते हैं और यहां उकोय के साथ इनका फाइड भी होता है मगर ये टालोकान्स उकोय को अर इसी फाइड के द्वारान एक टालोकान उकोय के तरफ एक बम को फेकता है उसके बाद उकोय अपने भाला से उस बम के उपर बार करता है जिससे वो बम महाँ फट जाता है जिस के लुए टी चाला के जाने के बात में बहूत दर गई थी इसलिए मैं उसके समाषों पर नहीं जा पाई। वहाँ एक 배 makerslet रखा हुआ अता शूरी केहती है ये बेसलेट् बहुत ज़्यादा ख्वशुरत है फिर नयमोर उसस बेसलेट को सूरी को दे देता है सूरी केहती है ये तो बहुत पुरानी कला केतिया है तुम तब से जिन्दा हो और तुम्हारी मा तो एक इनसान थी ना नयमो बहुत ज्यादा परशान हो गया थे और तब हमने हमारे चांद देपता का दामन थामा फिर हमारे देपता ने हमें सागर में एक धरसमाई बूटी तक ले गया और उस बूटी को पीने के बाद वो सभी बेहोस हो गया और यहां से उन लोगों की जिंदगी बदल गई और जब मेरी उमर धिरे धिरे बढ़ती है और मैं हवा में भी उड़ सकता हूँ और खुले आसमान में सांस भी ले सकता हूँ और फिर एक दिन मेरी मा मर गई पर उनकी आखरी इच्छा थी कि मैं उन्हें पुर्खों के जमिन पे दफना दो तो मैंने वैसा ही किया तभी सूरी कहती है और फिर उसे गहरे सागर में टालोकान सिटी पे लेके जाता है और सूरी इस सिटी को देखकर पूरी तरीके से हैरान हो जाती है दूसरे तरफ हम नाकिया को देखते हैं जो कि सूरी को ढूंड रही होती है और तभी उसे सूरी का ट्रेस मिलता है जो कि पानी के नीचे से आ रहा होता है और नाकिया के साथ वकांडियन टेक होता है जो कि हवा में उड़ सकता है और पानी के अंदर तैर भी सकता है और तभी नाकिया पानी के अंदर चली जाती है सुरी को बचाने के लिए दूसरे तरब नमोर अपने मा का बेसलेट सुरी को दे देता है और नमोर य को दिखा जाता है जो कि कुछ officers के सांथ के साथ होते हैं और वहाँ वो officers कहते हैं वो लोग वकंड़ा में हमला करना चाहते हैं रस उन officers कहता है वो हमसे बहुत ज़्यादा powerful है हम बकंड़ा से लड़ नहीं सकते उसके बार यहां sin shift होता है हम तालोकान city में देखते हैं जहां नाकिया शूरी को बचाने के लिए पहुंच गई है तब ही वहां तालोकान में दिखा जाता है यहां वो औरत मर जाती है जिसके उपर नाकिया ने हमला किया था और इस बाद से नामणु और को बहुत जाद़ा लगता है जहां हम देखते हैं बकांडा में चारो तरफ से पानी घुसने लगता है और नामोर की सेना पूरी तरीका से बकांडा की लोगों के उपर हमला कर देता है और यहां नामोर भी होता है बकांडेंस को कुछ भी समय नहीं आता है वो लोग किस तरह से टालोकान से लड़े और यह उसके बाद कुईन रावन्डा का फूंरेल होता है, दुसरे तरफ हमें एवरेट्र रॉस के घर में दिखाया जाता है, जहाँ वेल इवरेट्र रॉस के घर पर आयो ही होती है, और वेल है समझ जाती है कि एवरेट्र रॉस, वॉकांड़ा के साथ मिला हुआ है, उसके बाद एफिरोस को गिरफतार कर लेती है। उसे तरफ हमें वॉकंड़ा में दिखाया जाता है। पूर्ण के पूर्ण कोसिंतिस्ट कर लेती है और असके बाद शोरी सिधा अंवाकु के पास जाता है चहां और आमबाकु कहता है यह ना इस बनाने में कामियाब हो गई है और यह हमारा ब्लैक पैंथर है उसके बाद पूरा वकांड़ा सुरी को देखके खुस हो जाता है उसके बाद सुरी कहती है यहीं सही वक्त है पलट बार करने का और हम तालुकान पे हमला करेंगे उसके बाद सूरी अपने फोज लेके अटलंटिक ओशेन में तालुकान के उपर हमला कर देता है और यहां बाकान्डियन और टालिकॉंस के बीच अच्छी फाइट होती है। आख में जला देती है और यहां नैमोर बहुत ज़्यादा कमजोर हो जाता है उसके बाद सुरी नैमोर को हार मानने के लिए कहती है सुरी कहती है अगर तुमने हार नहीं माना तो मैं तुम्हें यहां मार दूंगी उसके बाद तुम्हारे लोगों को क्या होगा उसके बाद न रीडी विलियम को उसका आयन हाट सूट ले जाने के लिए मना करता है। पर सुरी उसके कार को नया बना के देती है। उसके बाद रेली विलियम वहां से चली आती है। और वही व्वाकांडा का नया राजा बनता हैं हम् बाकू। दूसरे तरब हमें टालोकान पर दिखाया जाता है, जहां हम नेमौर को देखते हैं, तब ही वहाँ नेमौर से पुछा जाता है, तुमने सेरेंडर क्यों किया, नेमौर कहता है, मैंने ये जानबुज कर किया, क्योंकि जब अमेरिकन्स वाकांडा पर हमला करेंगे, तब वाक सर अपने गारी के बाहर आते हैं तभी उन पर हमला होता है और यहां हम देखते हैं ओकोई को जो कि एफ्रेट रोस को इन लोगों से छुडाता है और दूसरे तरफ हम सुरी को देखते हैं जो कि नाकिया के पास जाती है और फिर वो अपने भाई के फुनरिल के कपड़ी को ज चाता था कि इसका रहन सहन साही खांदानों के तरह हो यह आम लोगों की तरह जीवन जीएगा तभी सुरी कहती है मा को इस बारे में पता था ना क्या कहती है हाँ उस बच्चे से उसका नाम पूछती है तभी वो बच्चा कहता मेरा नाम तूसो है पर यह मेरा असली नाम न आजाला.